हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो हमने अपने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि कैसे हम Singly Linked List के एलिमेंट्स को प्रिंट करा सकते हैं। हमने उस वीडियो में Singly Linked List के एक एक नोड को ट्रेवर्स किया था और उसका डेटा प्रिंट करवाया था। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे हम Singly Linked List की लेंथ फाइंड करते हैं। दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि सीरीज़ के फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों, यहाँ पे हमें एक Singly Linked List दी हुई है जिसके चार nodes हैं। पहले नोड को हेड रेफर कर रहा है। तो हमने अपने पिछले वीडियो में एक Singly Linked List क्रिएट की थी जिसके अंदर चार nodes थे। तो इस वीडियो में हम वही Singly Linked List यूज़ करेंगे और हम पता करेंगे इस Singly Linked List की लेंथ क्या है। तो इस केस में Singly Linked List की लेंथ है चार, एक, दो, तीन, चार। क्योंकि इसमें चार nodes हैं इसीलिए length of the singly linked list चार है। तो अब हम एल्गोरिथम देखते हैं और उसका डेमोन्स्ट्रेशन देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो लेट्स से हमको ये Singly Linked List दी हुई है जिसमें चार nodes हैं जिनका डेटा टेन, वन, एट और इलेवन है और पहले नोड को हेड रेफर कर रहा है। तो हम यहाँ पे एक मेथड बनाएंगे साइज। इस मेथड के अंदर हम पता करेंगे कि Singly Linked List की लेंथ क्या है। तो जब ये साइज मेथड कॉल होगा, इसका रिटर्न टाइप इंटीजर है क्योंकि जब हम लेंथ कैलकुलेट करेंगे तो उसे हमें रिटर्न करना पड़ेगा, तो इसीलिए इसका रिटर्न टाइप इंटीजर है। तो दोस्तों, यहाँ पे हमें एक इंस्टेंस वेरिएबल हेड है जिसने पूरी Singly Linked List को मेमोरी में होल्ड करके रखा है। तो अगर हमें Singly Linked List की साइज पता करनी है तो हमें एक एक नोड को ट्रेवर्स करना पड़ेगा और हमें गिनते जाना पड़ेगा कि इसमें कितने nodes हैं। तो सबसे पहला स्टेप हम करेंगे कि हम एक टेम्प्रोरी नोड बनाएंगे जिसका नाम करंट होगा और जो हेड से स्टार्ट होगा। तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि हम हेड को डायरेक्टली मैनिपुलेट नहीं करते क्योंकि लेट से अगर हेड सेकंड या थर्ड नोड पे आ जाएगा तो पहले दो नोड मेमोरी से रिमूव हो जाएंगे क्योंकि इनको कोई रेफर नहीं करेगा। तो इसीलिए हम करंट यूज़ करते हैं और ये हमारा टेम्प्रोरी नोड है जो हेड से स्टार्ट होगा और ये मदद करेगा हमारी इस Singly Linked List की लेंथ कैलकुलेट करने में। तो सबसे पहले हम एक काउंट वेरिएबल बनाएंगे जिसकी वैल्यू ज़ीरो होगी। इस काउंट वेरिएबल में जैसे जैसे हम नोड को ट्रेवर्स करते जाएंगे आगे, हम इस काउंट को इंक्रीमेंट करते जाएंगे और जब हम Singly Linked List के एंड पे पहुंचेंगे तो जो भी वैल्यू काउंट में होगी वो होगी हमारी Singly Linked List की साइज। तो स्टार्टिंग में काउंट की वैल्यू हम जीरो से इनिशियलाइज करेंगे। तो दोस्तों, करंट पहले नोड को पॉइंट कर रहा है और इस करंट की मदद से हम इस Singly Linked List को ट्रेवर्स करेंगे नोड बाय नोड। तो उसके लिए हम वाइल लूप प्रोवाइड करेंगे और उसके अंदर कंडीशन रखेंगे current not equal to null. तो इसका मतलब ये वाइल लूप तब तक एग्जीक्यूट होता रहेगा जब तक करंट में वैल्यू null नहीं आ जाती, जिसका मतलब करंट एंड तक पहुंच चुका है और हम पूरी Singly Linked List traverse कर चुके हैं। तो अभी स्टार्टिंग में करंट फर्स्ट नोड को पॉइंट कर रहा है, इसीलिए ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी कि current is not equal to null. तो वाइल लूप एग्जीक्यूट होगा।
तो जैसे हमने पहला node इनकाउंटर किया है अभी तो सबसे पहले हम काउंट की वैल्यू बढ़ा देंगे। काउंट वन बन जाएगा, क्योंकि हमें Singly Linked List में एक node मिल चुका है। ये node प्रोसेस करने के बाद अब हम करंट को उसके नेक्स्ट पर लेके जाएंगे। तो हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि कैसे हम करंट को उसके नेक्स्ट पे लेके जाएंगे। करंट इस node को पॉइंट कर रहा है और करंट का नेक्स्ट सेकंड node को पॉइंट कर रहा है। तो अगर करंट डॉट नेक्स्ट की वैल्यू हम करंट में असाइन कर देंगे तो ये node फर्स्ट से होता हुआ सेकंड पे आ जाएगा। तो जब ये लाइन एग्जीक्यूट होगी तो करंट डॉट नेक्स्ट जो कि सेकंड node को रेफर कर रहा है वो अब करंट में आ जाएगा। तो इसका मतलब करंट अब सेकंड node को रेफर करेगा। फिर से हम वाइल लूप की कंडीशन चेक करेंगे तो current is not equal to null, क्योंकि ये सेकंड node को रेफर कर रहा है, तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी। तो सबसे पहले हम काउंट की वैल्यू बढ़ाएंगे, काउंट टू हो जाएगा। इसका मतलब हमें सेकंड node मिल गया यहाँ पे। अब ये node प्रोसेस हो चुका है। अब हमें इसके नेक्स्ट node पे जाना है, तो हम करंट डॉट नेक्स्ट को करंट में असाइन कर देंगे। तो करंट अब थर्ड node को रेफर करेगा। हम फिर से चेक करेंगे current is equal to null और नॉट, तो करंट इस थर्ड node को रेफर कर रहा है, तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी कि current is not equal to null. तो सबसे पहले हम काउंट बढ़ाएंगे क्योंकि हमें यहाँ पे थर्ड node मिल चुका है, तो काउंट थ्री हो गया। अब ये node प्रोसेस कर लिया हमने। अब हम इसके नेक्स्ट पे जाएंगे तो करंट का नेक्स्ट फोर्थ node को रेफर कर रहा है, तो जब हम करंट डॉट नेक्स्ट की वैल्यू करंट में असाइन करेंगे तो करंट node फोर्थ पे आ जाएगा। अब हमें कंडीशन फिर चेक करेंगे कि current is equal to null और नॉट, तो करंट ये फोर्थ node को रेफर कर रहा है, तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी कि current is not equal to null. और सबसे पहले हम काउंट की वैल्यू बढ़ाएंगे क्योंकि हमें यहाँ पे एक और node मिल गया, तो काउंट फोर हो जाएगा और ये node हमने प्रोसेस कर लिया। अब करंट के नेक्स्ट की वैल्यू null है, तो जब हम करंट डॉट नेक्स्ट करंट में असाइन करेंगे तो सिंपली हम null वैल्यू असाइन कर रहे हैं करंट में, क्योंकि करंट की नेक्स्ट null के बराबर है। तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। अब फिर से ये कंडीशन चेक करेंगे कि current is equal to null और नॉट, तो यहाँ पे current is equal to null, तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। तो जब ये कंडीशन फॉल्स हो गई, इसका मतलब करंट इस Singly Linked List के सारे nodes को ट्रेवर्स कर चुका है और प्रोसेस कर चुका है और उसके अंदर की वैल्यू null है, तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और ये वाइल लूप से हम बाहर आ जाएंगे।
तो हम जैसे ही वाइल लूप से बाहर आएंगे हमें सिंपली एक काउंट को रिटर्न करना पड़ेगा और ये एक्चुअली बताएगी कि Singly Linked List की साइज़ कितनी है। तो अभी इस लिस्ट की साइज़ है फोर, वन टू थ्री फोर। तो लास्ट में हम काउंट फोर रिटर्न करेंगे जो कि होगी साइज इस Singly Linked List की। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक और कमेंट कर देना, और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लेना। Thanks, have a nice day.